टर्मिनल वन दिल्ली, सुबह के सात बजे का टाइम है, हम लोग Bihar जाने के लिए दिल्ली Airport पहुंच चुके हैं। चलिए अंदर चलते हैं, बोर्डिंग करवाएं और आपको कुछ देर में दोबारा ज्वाइन करेंगे। हेलो जी, आ, हमारे Bihar टूर की शुरुआत अर्ली मॉर्निंग हो रही है, जैसा मैंने आपको बताया। अब छः से सात दिन हम Bihar में रहेंगे और खूब इंजॉय करेंगे। लास्ट टाइम मैं जब Bihar गया था तब गया राजगीर गए थे, और अब हम Darbhanga, Madhubani और जनकपुर की तरफ जा रहे हैं। जनकपुर मतलब नेपाल। ये हमारा टूर प्लान है। और आपको एक चीज़ और बताता हूँ, दिल्ली का टी वन टर्मिनल ना आज की डेट में रेनोवेट हो रहा है और चार से छः महीने के बाद ना ये तो नहीं बोलूँगा कि टी थ्री जितना बड़ा हो जाएगा, लेकिन अच्छा खासा बड़ा कर रहे हैं इसको।
Fasten your seatbelt, close your tray table, keep your seat back upright, open your window shades. All mobile phones must either be in the power off or flight mode for.
Darbhanga airport हम पहुँच गए हैं। डिफेंस Airport है, इस वजह से मैं ना बाहर आ गया हूँ, अंदर फ़ोटो वीडियो बिल्कुल अलाउड नहीं है। एक तो मेन Airport पटना में है, फिर गया में भी Airport है, लेकिन वहाँ पर बड़ी लिमिटेड फ़्लाइट्स चलते हैं, बाहर से आती हैं, डोमेस्टिक कम है। और तीसरा Airport ये Darbhanga है, जो अभी तीन साल पहले स्टार्ट हुआ है। तो हम Darbhanga इसलिए आ गए क्योंकि हमारे को इंटरेस्ट था Madhubani जाना, और यहाँ से Madhubani बहुत नज़दीक है। टैक्सी हमने हायर कर ली है। आज दिन भर हम इसी गाड़ी में रहेंगे। सत्येंद्र भैया हमारे साथ हैं, साथ बैठे हुए हैं। तो यहाँ से अभी हम सबसे पहले ना चार पाँच किलोमीटर पे University जा रहे हैं। फोर्ट भी वहीं पे है, बेसिकली फोर्ट के अंदर ही University है, विज़िट करेंगे और फिर हम Mithila Haat विज़िट करने चले जाएंगे। तो फिर नाइट स्टे हम Madhubani में करेंगे। ये हमारा आज का मोटा मोटा प्लान है। कोई अगर मुझे पूछे Darbhanga के बारे में कुछ बताओ तो मैं बोलूँगा वहाँ के मखाने बड़े फेमस हैं। तो इसके अलावा मुझे कुछ मालूम ही नहीं था। अब तीन दिन पहले मैंने डिसाइड किया कि मेरे को Bihar जाना है, तो थोड़ी रिसर्च करी तो पता लगा मखाने तो हैं ही हैं, उसके साथ साथ ना यहाँ बड़ी पुरानी University है जहाँ पर अभी हम जा रहे हैं और फोर्ट भी विज़िट करेंगे। सबसे पहले मैं LNMU University पहुँचा तो यहाँ हमारी मुलाकात Mr. Nirbhay के साथ हुई और अंकुर जी हमारे साथ हैं। तो जैसा आपने बताया कि बाय प्रोफेशन आप योग एक्सपर्ट हैं, तो इसी में आपकी एजुकेशन भी है, फिर आपने सिखाया, बहुत बढ़िया।
जी जी।
तो यहाँ आने का प्राइमरी पर्पस है, थोड़ा University के बारे में बताइए, क्योंकि मैं जब आने से पहले पता लगा रहा था कि Darbhanga का क्या फेमस है, तो मुझे मालूम चला कि केवल Darbhanga का नहीं, Bihar की ये बड़ी फेमस University है।
तो कितने साल पुरानी है, कितने बच्चे यहाँ पढ़ते हैं, थोड़ा जस्ट इन्फॉर्मेशन सर।
मिथिला सब दिन से जाना जाता रहा है शिक्षा के क्षेत्र में अच्छे योगदान के लिए, लेकिन हम लोगों के साथ एक विडंबना रही है कि ये बाढ़ का क्षेत्र रहा है और बाढ़ के क्षेत्र में के रहने के कारण यहाँ पर 70 के दशक में, 70 से पहले पहले यहाँ कोई विश्वविद्यालय तो था नहीं, तो हायर एजुकेशन के लिए लोगों को जाना पड़ता था पटना। तो यहाँ एक मिथिला के बड़ी दूरदर्शी नेता हुए हैं ललित नारायण मिश्र जी, जो भारत सरकार के रेल मंत्री भी रहे, और सौभाग्य हम लोगों का कि दरभंगा महाराज का पूरे देश दुनिया में आप देखेंगे शिक्षा के क्षेत्र में एक अमूल्य योगदान है। तो इन दोनों के कारण यहाँ पर उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में विश्वविद्यालय की संकल्पना की गई और यहाँ पर ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय बनाया गया। उसके बाद से लोगों का बाहर जाना कम हुआ। यहाँ के लिए तीन चार चीज़ बड़ी खा, खासियत है मिथिला की। कहा जाता है पग पग पोखर माछ मखान, मधुर बोल मुस्की महु मुस्कान। यहाँ पर देखेंगे यहाँ की हम लोगों की लोकल लैंग्वेज हो जाती है मैथिली, जिसको दुनिया की सबसे मीठी लैंग्वेज होने का दर्जा प्राप्त है, भारत सरकार के अष्टम अनुसूची में भी है। और यहाँ आप देखेंगे इसको तालाबों के लिए इसलिए जाना जाता था, मिथिला क्षेत्र में न बहुत ज़्यादा ठंडा पड़ता था पहले, न बहुत ज़्यादा गर्मियाँ पड़ती थी। इसी शहर को यदि आप नज़दीक से घूमेंगे तो आप देखेंगे जो जो ड्रेनेज सिस्टम आज डेवलप किया जा रहा है, उस ड्रेनेज सिस्टम की कल्पना यहाँ 50-60 साल पहले गलियों में नालों के रूप में दरभंगा महाराज के द्वारा किया गया था। बड़ी ही दूरदर्शी यहाँ के महाराज रहे हैं। अभी जैसे आप यदि यहाँ आए हैं तो हम आपसे आग्रह करेंगे कि आप मिथिला को देखें तो नेपाल से ही मिथिला को देखते हुए आए। यहाँ हर एक परिवार का संबंध आपको मिल जाएगा। जो नेपाल की से लोग जो बोलते हैं रोटी बेटी का संबंध, तो यहाँ के लड़कों की शादी वहाँ होती है, वहाँ के लड़कों की शादी यहाँ होती है, ये अभी भी चलता
अच्छा, हम लोग भी वैसे जनकपुर जाने वाले हैं। तो अभी वॉक करते हुए हम संस्कृत University पहुंच गए हैं।
है। जी जी, कामेश्वर सिंह दरभंगा संस्कृत विश्वविद्यालय।
क्या बोलते हैं इसको? अच्छा, वॉकिंग डिस्टेंस ही है जहाँ हम पहले खड़े थे, वहाँ से पास ही है।
जी जी, एक ही कैंपस में दरभंगा राज का जो किला वाला जो फोर्ट एरिया आप कह रहे थे, उसी एक ही कैंपस में दो दो यूनिवर्सिटियां यहाँ पर हैं। और महाराजा जिनकी प्रतिमा इस साइड आप देख रहे हैं, महाराजा लक्ष्मेश्वर सिंह, यही जब छोटे थे तो इसमें ये महल बनाया गया था, लक्ष्मी विलास महल के नाम से इसको जानते हैं। बासठ तिरसठ के करीब संस्कृत विश्वविद्यालय की स्थापना हुई है। और एक रोचक बात हम आपको बताएं, जो जब उत्तर Bihar में पंडितों की जो होड़ होती थी, उसमें दो केंद्रों को बड़ा मुख्य माना जाता है, एक तो बनारस, दूसरा मिथिला का ये केंद्र। और यहाँ से आ, आप सौ साल आगे तक का और सौ साल पीछे का यदि पंचांग खोजेंगे, जो यहाँ के से निकलता है पंचांग, जिसको बोलते हैं दिन, जिसके माध्यम से देखना, तो जैसे नासा बताता है इतना समय में सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण होगा, इस विश्वविद्यालय के पंडितों के द्वारा वो बताया जाता है। और आप देखेंगे कि सेकंड भर का अंतर नहीं आता। आज से यदि 20 साल बाद वाले, 100 साल बाद वाले सूर्य ग्रहण को भी खोजें तो ये ये एक अपनी जो पुरातन संस्कृति है उसे बचाने का काम भी दरभंगा महाराज के द्वारा किया गया।
बहुत खूब।
ये धरोहर है हम लोगों के लिए।
लगभग हमने आधा किलोमीटर की वॉक करी और अब हम एक कैंपस तो वही है लेकिन रोड के इस पार आ गए हैं। तो ये सफ़ेद बिल्डिंग, ये वही बिल्डिंग है जिसके नीचे कहते हैं कि स्प्रिंग लगा हुआ है।
जी जी, भूकंप रोधी मकान जो अब बन रहे हैं, 1934 में ये बनाया गया था दरभंगा महाराज के द्वारा। अभी इसमें विश्वविद्यालय का पीजी डिपार्टमेंट चलता है और सोच सकते हैं कि दरभंगा महाराज कितने दूरदर्शी लोग थे जो उस समय में इस तरह का भवन Darbhanga में जिसका निर्माण कराया गया, ये हम लोगों के लिए देखने को मिलता।
हम्म,
और इसको भी उन्होंने बनाया तो बड़ी शौक से अपने लिए, लेकिन जब विश्वविद्यालय की बात आई तो इन्होंने उसको भी विश्वविद्यालय को दे दिया और LNMU का पीजी डिपार्टमेंट सब यहाँ।
सही है। आधा किलोमीटर वॉक करके अभी हम ना एक लस्सी की दुकान पे आ गए हैं। तो बीच में हमारी मुलाकात सत्येंद्र भाई से भी हो गई है, वीडियो देखते हैं। और शॉप का नाम है Shankaranand Sharbatalaya. तो ना मैं अभी देख रहा था ये लोग खोया डाल रहे हैं ऊपर से लस्सी में।
खोया डाल रहे हैं, उसमें एक मसाला पाउडर होता है जो इसकी कंडेंस टेस्ट को काफ़ी हाईलाइटेड करता है।
हाँ देखा मैंने। हाँ
लोग पंजाब की लस्सी कहते हैं, मिथिला की लस्सी को भी पी करके देखिए, शायद उससे कमजोर नहीं पाएंगे इसको भी आप।
इस मसाले का आपको कुछ अलग टेस्ट लगा होगा।
हम्म, अच्छा नहीं, लस्सी भी दही अच्छा है। वो खोया तो पता नहीं लग रहा कहाँ चला गया, लेकिन दही बहुत अच्छा है।
जिस दही को आप खा रहे हैं, मिथिला का ट्रेडिशनल फूड यदि किसी को कहा जाए तो वो आप जैसे दक्षिण Bihar के लिए लिट्टी चोखा जानते हैं, वैसे ही हम लोग का ट्रेडिशनल फूड यहाँ चूड़ा दही,
चूड़ा मतलब पोहा,
आ, जिसको आप पोहा कह रहे हैं, हाँ चूड़ा दही यहाँ का ट्रेडिशनल फूड।
पोहा।
और शायद कोई ऐसा परिवार नहीं मिलेगा जिसके घर में मिट्टी में आपको दही नहीं मिल जाए।
घूमते घूमते हम लोग किले की बाउंड्री वॉल देखने आ गए। यहीं पर सामने बहुत खूबसूरत एंट्री गेट है, जैसा दिल्ली का लाल किला देखने में ऐसा लग रहा है। बहुत अच्छा रहा हमारा आज का ये विजिट। आपने समय भी दिया और हमको बड़े अच्छे से टाइम देकर पूरा घुमा दिया, और अच्छी बात हो गई आपसे मुलाकात हो गई।
So nice
ठीक है, अब हम चलते हैं। अब हम लोग जा रहे हैं, मैंने बताया ना आपको, हाट देखने के लिए, Mithila Haat.
Mithila Haat, ओके।
अभी मिथिला में ही घूमना है, चलिए बढ़िया है।
आ, चलो
और हम लोग वहाँ से मेरे मेरे एक्चुअली जो विलेज है वहाँ से तीन किलोमीटर दूर है।
फैंटास्टिक, बहुत बढ़िया। अच्छा जी, थैंक यू जी, धन्यवाद, नाइस मीटिंग यू।
ओके,
अब हम यहाँ से चलते हैं,
thank you, thank you.
चलो आओ। हमें लगभग सवा घंटे का टाइम लगा है Darbhanga से Mithila Haat पहुंचने में। ये बड़ी सी पार्किंग स्पेस है, गाड़ी अपनी वहाँ खड़ी हो गई है। सामने मैंने पता लगा लिया है, बीस रुपये पर पर्सन एंट्री टिकट लगती है। टिकट निकालते हैं और हाट के अंदर चलेंगे।
जैसे हमने एंट्री ली ना, सबसे पहले मैंने एक बड़ी सी लेक देखी मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे, वहाँ पर बोटिंग भी हो रही है। पहले यहाँ तालाब होता था लेकिन अब उसको बड़ा कर दिया गया, जिससे कि एक लेक लेक में बोटिंग एक्सपीरियंस लोग ले सकें, प्लस यहाँ चलते हुए उनको अच्छा भी लगे। अब थोड़ा सा मैं आगे आया हूँ तो मेरे को बड़ी खूबसूरत ये मिथिला पेंटिंग दिख रही है, गजब है ना। पहली बार मैंने इस साइज की मिथिला पेंटिंग देखी है और रंग देखो कितने वाइब्रेंट है, लवली। ये है जी Bhansa Ghar, यहाँ पर ट्रेडिशनल फूड मिलता है। आइए अंदर चलेंगे। अच्छा, ये इन्होंने ना डिटेल लिखी हुई है, एक फोर नाइन्टी नाइन की थाली है, फिर थ्री फोर्टी नाइन, फिर टू सेवेंटी, और नीचे फिर अलग अलग रेट है थाली के, तो कुछ ना कुछ आइटम कम होता होगा तभी रेट अलग है। तो ये थाली देखकर मुझको ऐसा लग रहा है कि आइटम बहुत सारी हैं, तो यहाँ पर हमको एक ही जगह बहुत कुछ एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा। अब मिथिला रीजन आए हैं तो आ, मखाने की खीर तो हमको डे वन पे ही खानी चाहिए। वैसे वो इधर भी है और इधर भी है। मैंने अपने लिए थाली तो बोल दी है। यहाँ पर देखो चूल्हे पे रागी की रोटी तैयार हो रही है। गणेश भैया यहाँ के सुपरवाइज़र हैं, तो मैंने कहा आप साथ ही बैठ जाओ, सही रहेगा। तो आपने थाली में तो काफ़ी कुछ दिया है, आ, लड्डू, ये कौन सी अरहर की दाल है, और ये कड़ी में क्या है, बरी
जी सर। जी जी। ये बड़ी करी है सर। जी। और ये आपका गोभी का तरा हुआ है।
तरुआ मतलब पकौड़ा।
हाँ पकौड़ा।
हम्म, पहली बार खा रहा हूँ मैं तिलकोर का तरुआ, सही बोला ना मैंने।
जी सर।
ये तो दही हो गया।
जी जी सर। हाँ ये दही हो गया, ये आपका मखाना का खीर हो गया।
अच्छा,
जी ये आपका दूध बगिया हो गया।
ये क्या होता है?
ये सर चावल की आटे का छोटा छोटा बना करके और गर्म पानी में इसको पहले वो करते हैं, उसके बाद इसको दूध में डाल देते हैं, उबाल उबाल के दूध, उसमें उसके बाद नारियल, हाँ, ये सब चीज़ डाल के उसको बनाया जाता है।
अच्छा,
ये आलू गोभी मटर का सब्जी हो गया सर आपने। ये अरकंचन का सब्जी हो गया, अरबी पत्ता बोलते हैं सर बहुत जगह उसको।
अरकंचन मतलब? अच्छा, आप लोग के यहाँ भी चलता है, वेरी गुड।
जी जी ये अरकंचन।
ये तो आपके रागी का रोटी हो गया। ये
जी जी जी। ये सर आपका सतंजा का रोटी हो गया।
सात अनाज,
हाँ जी। और ये आपका चावल का रोटी हो गया, और ये मक्के का रोटी हो गया।
बताओ यार।
आप देखो जी, मरुआ की जो रोटी है कितनी ज़्यादा थिक है। मैंने बताया ना, मरुआ बोले तो रागी, और अच्छी खासी हैवी भी है। मैंने बनते समय देखा था, वो पेड़ा ही इतना मोटा मोटा बना रहे थे, उससे मेरे को आइडिया लग गया कि ये तो आज हैवी लंच होने वाला है हमारा। और ये जो है ना चोखा आलू का, इसमें सरसों का तेल और साथ में जीरा बड़ा मस्त स्वाद है, और स्ट्रॉन्ग सरसों का तेल है, मतलब एक जेन्युइन सरसों के तेल का जो टेस्ट होता है ना, वो हमको यहाँ पे मिल रहा है। बहुत बढ़िया।
सर ये आपका इसका रोटी के साथ ये फोरन का कॉम्बिनेशन आपका बहुत अच्छा रहेगा।
ये
हाँ, उसको आप थोड़ा खा के टेस्ट कीजिए, बहुत अच्छा रहेगा।
इसको आप फॉरेन बोलते हो?
हाँ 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 हाँ, वो भी लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है।
ये लगा के आपका ये मिर्ची के ऊपर जो कुछ मसाला है वो अलग चीज़ है।
जी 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 जी
तो मुझे लग रहा है अगर मैं ये चोखा नहीं भी डाल लगाता, केवल इसके साथ ही बड़ा मज़ेदार है।
जी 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 हाँ जी जी सर।
दाल में फुल ऑन सादगी है, जीरे का तड़का है और मिर्च है, इसके अलावा दाल में कुछ नहीं है, और टेस्ट ने समा बांध दिया। टोटली अनएक्सपेक्टेड, मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था दाल इतनी स्वाद होगी, लेकिन क्या बताऊँ आपको, मैं अपने घर में भी खाना ऐसे ही खाता हूँ। <clears throat> पहले एक डिश ली, उसको पूरा फिनिश किया, फिर सेकंड, इसलिए मेरे को घर में भी खाना खाने में टाइम ज़्यादा लगता है, इंजॉय करके खाता हूँ और टेस्ट ले लेके खाता हूँ। चलो जी, सरसों का साग भी टेस्ट करें। सरसों के साग में ना इतना ज़्यादा फ़र्क है कि नॉर्थ इंडिया में जैसे अब दिल्ली पंजाब में जो साग बनता है ना, वैसा टेस्ट बिल्कुल भी नहीं है। बेसन का बड़ी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है।
जी सर।
और कंचन के किससे लगाते हो उसके ऊपर?
सर उसके ऊपर ऐसे बेसन लगा के, वो, वो बेसन लगा के इसको एक एक दर पत, एक पत्ते के ऊपर दूसरे पत्ते ऐसे डाल के इसको मोड़ के फिर इसको काट के फिर उसको धूप में दिया जाता है, फिर इसका वो सब्जी बनता है।
हम्म, ये काफ़ी जगह चलता है। आज से पहले मैंने अरबी का पत्ता की सब्ज़ी बहुत जगह खाई है, लेकिन मैं ये बोल सकता हूँ इनका बनाने का स्टाइल अलग है। जैसे भैया बता रहे हैं ना हमारे को कि हर चीज़ में सरसों का तेल है तो टेस्ट ही बदल जाता है पूरा।
जी।
अच्छा बना यार।
ये है दूध बकिया, ये बताया आपने चावल का आटे से बनता है, तो साथ में नारियल,
जी सर। जी जी जी
बहुत नया स्वाद है। आज से पहले मैंने ये एक चीज़ कभी नहीं खाई, कहीं भी नहीं खाई, मस्त है। हम्म। मखाने का सीज़न कब आएगा निकालने वाला?
सर इसका आपका अगस्त से शुरू हो जाता है, अगस्त मंथ से।
ऐसा।
जी
और ये कितने टाइम तक सीज़न चलता है?
ये आपका अक्टूबर लास्ट तक, अक्टूबर लास्ट तक।
दो म-, दो महीना।
हाँ
हम्म। मखाने की खीर तो शानदार है, मानना पड़ेगा। और ये मखाने दूध में बॉयल होते होते मेल्ट हो गए अंदर, पूरा साबुत मखाना नहीं है।
जी जी नहीं सर।
और इसमें इलायची भी आपने डाली हुई है, उसका बड़ा मधुर स्वाद है और ओवरऑल मस्त है।
जी सर, इलायची जी सर, इलायची, काजू, किशमिश, सारा चीज़ इसमें वो करके डाला है।
हम्म, बहुत बढ़िया। तो अब क्या करते हैं, बीस पच्चीस मिनट आधा घंटा और लगेगा मेरे को, धीरे धीरे फिनिश करूँगा। और शायद मैं राइस तो खा ही नहीं पाऊँगा क्योंकि इसी में मेरे को डन हो जाएगा, और पकौड़े भी नहीं खा पाऊँगा क्योंकि यही मैंने खा लिया तो बहुत है।
जी
ठीक है, तो इससे हमको पता लगा कि दो लोग मिलकर फूड खा सकते हैं, ए, या फिर आप कम प्राइस वाला थाली ले लो, वो बेटर ऑप्शन है क्योंकि उसमें आइटम्स कम होंगे। बाकी एक्सपीरियंस बड़ा ज़ोरदार है। अब देखो मैं हूँ यहाँ पे पाँच छः दिन, अब मैं ढूंढूंगा ये भंसाघर मुझे कहीं और मिल जाए।
जी सर जी नहीं मिलेगा सर, नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा।
मिलेगा? बात कर रहे हो, नहीं मिलेगा? नहीं कहीं और मतलब इधर नहीं कह रहा मैं, जनकपुर साइड भी जाने वाला हूँ, Madhubani, Madhubani में भी रहूँगा।
जी सर मिलेगा, बट ऐसा नहीं मिलेगा जैसा आपको यहाँ पे हमारे यहाँ है।
अच्छा, मतलब इतनी अच्छी वैरायटी मुश्किल है।
जी नहीं, हमको नहीं लगता कि सर कहीं मिलेगा।
अच्छा जी, तभी तो इतनी भीड़ लग रही है आपके यहाँ पे, पाँच बज गए हैं अभी भी लोग लंच कर रहे हैं।
जी सर, दस बजे तक सर ये यहाँ पे आपको भीड़ रहता है।
सुबह कितने बजे खुलता है ये?
दस बजे सर ओपन हो जाता है, दस से दस।
दस से दस। बहुत बढ़िया। चलो जी, अब हमारा ये लेविश लंच आधे घंटे में फिनिश करेंगे, फिर यहाँ से चलेंगे। चलेंगे मतलब फिर घूमेंगे। अभी तो हमने बाहर घूमा ही नहीं, सीधा जंप करके हम लंच करने आ गए। भंसाघर में आज मेरा लंच बहुत ज़्यादा हैवी हो गया। अ, बाहर की तरफ जो आप ये मड वॉल देख रहे हो, बेसिकली मिट्टी का ही ये घर है, और इसके बाहर मिट्टी से इस प्रकार से आर्ट वर्क मिथिला का जो है ना वो दिखाया गया है। बहुत मस्त लग रहा है। थोड़ा आगे चलकर मैं होटल भी देख लेता हूँ, पता लग जाएगा यहाँ पे रूम टैरिफ क्या है। होटल के अंदर जाके मैंने ना अभी रूम देखा है, डबल ऑक्यूपेंसी में 4500 प्लस टैक्स यहाँ का रूम टैरिफ है। ये है कि बड़ा एक्सक्लूसिव एक्सपीरियंस है। हालांकि दिन भर तो यहाँ ऐसी चहल पहल चली रहती है सुबह 10 बजे से रात के 10 बजे तक, अ, लेकिन अब होता ही है ना कि आपका होटल और इस प्रकार की खूबसूरत लेक आमने सामने, तो यहाँ पर रहना अच्छा एक्सपीरियंस हो सकता है।
बहुत लोग पसंद करते हैं अपने घर में इस प्रकार का फर्नीचर लें। ऊपर आप गद्दी लगा लो और लुक्स तो ही है। देखो कितनी ये प्यारी टोकरी है। आपको मान लो पूजा करनी है और आप कुछ फूल लेके जाना चाहते हो, तीन सौ रुपये बताया इसकी कॉस्ट। और ये इसका
इसका पाँच सौ पड़ेगा।
पाँच सौ।
छः सौ पचास है, डेढ़ सौ डिस्काउंट है।
हम्म, सही है, गुड, धन्यवाद भैया। ये आप लोग क्या कर रहे हो? सूप। अच्छा, सूप के ऊपर आप मिथिला पेंटिंग कर रहे हो। थोड़ा इस तरफ से भी दिखा दो। अच्छा, इसमें वो गेहूँ डालकर उसको उछालते हैं। हम्म, तो कितना समय लगता है आपको ये पेंट तैयार करने में, ऐसा पेंटिंग पूरा? दो दिन। अच्छा जी। और क्या कॉस्ट है इसकी? पाँच सौ। बहुत खूब। और बेटा आप क्या कर रहे हो?
हम बैग पे पेंटिंग कर रहे हैं।
अच्छा, बड़ा अच्छा है। और ये ऐसा पेंट पूरा बनाने में आपको कितना समय लगता है?
ये मैं एक दिन में भी कंप्लीट कर सकती हूँ, ये मेरे ऊपर निर्भर है।
दोनों साइड।
हाँ, दोनों साइड।
तो आपको कितने साल हो गए ये काम करते हुए?
लगभग मैं डेढ़ साल से कर रही हूँ।
आप लोग के यहाँ पे बच्चों को, स्पेशली गर्ल्स को, लड़कियों को बचपन से सिखाते नहीं
हाँ।
थोड़ा इस? अच्छा, ये आपने ऑलरेडी कर दिया है।
हाँ।
क्या कॉस्ट है इसकी?
इसका है साढ़े पाँच सौ।
साढ़े पाँच सौ। बहुत मस्त है। और ये क्या मटेरियल है?
जूट का है।
हम्म, देखा जाए तो साढ़े पाँच सौ रुपये प्राइस, मैं तो रीज़नेबल ही बोलूँगा कि आपको साढ़े पाँच सौ रुपये में जूट बैग मिल रहा है और उसके ऊपर मिथिला पेंटिंग हो रखी है। ये तो कीमत तो सारी आर्ट की है ना। चलो जूट बैग तो चलो फिर भी वन फिफ्टी तक भी मिल जाता है, टू हंड्रेड मिल जाता है, लेकिन कितना खूबसूरत काम किया है भैया।
हाँ सर देखिए।
ये आपके पास ज़्यादातर बांस की आइटम है।
हाँ सब बैम्बू से सर, सब बांस के आइटम है।
हाँ, जैसे कोई पेन स्टैंड बताओ, जैसे कि ये क्या रेट है इसका?
इसका वन टेन है सर।
एक सौ दस रुपये।
जी सर।
और ये किस लिए है? फूलों के लिए?
ये फूलों के लिए घर में घर में जो सजाते हैं फ्लावर रख के वो है।
Two forty, two seventy.
Two seventy sir.
अच्छा,
ये देखिए गर्मी में जो यूज किया जाता है फ़ैन फोल्डेबल, कहीं लेके भी जा सकते हैं और फोल्ड भी कर सकते हैं।
हाँ हाँ हाँ, पुराने ज़माने में तो बहुत इस्तेमाल हुआ करता था ये।
जी सर। हाँ।
जब लाइट चली जाती थी ना छः छः घंटे के लिए, तो ऐसा पंखा ढूंढते थे हम।
हम्म।
अब ये डेकोरेशन के काम आता है। इस तरह लाइट जाती नहीं ना?
हाँ हाँ।
हाँ, कम जाती होगी आपके यहाँ तो मुझे नहीं पता, लेकिन हमारे यहाँ कम जाती है।
हाँ।
क्या रेट है इसका?
इसका भी एक सौ दस ही है।
110, सही है। तो ये सब काम इधर का है कि बाहर का है? यहाँ बांस का काम होता है क्या?
नहीं सर ये नहीं सर यहाँ पे नहीं होता बाहर से।
बाहर का है।
जी सर।
थैंक यू भैया। मिथिला हाट में ना पेंटिंग्स तो हैं ही, उसके अलावा मिथिला के बाहर की जो चीज़ें हैं उनकी भी कुछ शॉप्स हैं, तो आपके घर की कोई ज़रूरत की चीज़ है तो यहाँ से आप देख सकते हो और ख़रीद भी सकते हो। ये हाट मेरे को पसंद आई। अब शाम के समय देखो मिथिला हाट लिखा है ना, उसके सामने फाउंटेन चल रहा है, सब लोग बिजी है फ़ोटो निकालने में, क्योंकि हमें हमारा ही मन हो रहा है वहाँ खड़े होकर एक बढ़िया सी फ़ोटो निकाले, अच्छा लग रहा है इस जगह आकर। अब यहाँ से हम रांटी जा रहे हैं, लगभग तीन से तीस से पैंतीस किलोमीटर के डिस्टेंस में रांटी गांव है। वहाँ चलकर हम लोग और मिथिला आर्ट देखेंगे। अब हम यहाँ Madhubani यही काम करने आए हैं, जितना भी टाइम हमारे पास है हम कोशिश करेंगे seventy to eighty percent time Madhubani art को देखें और समझें कि क्या है। चलिए जी, अब चलते हैं यहाँ से रांटी, गाड़ी हमारी बाहर खड़ी है। हाट से चलने के बाद हम लोग आर्ट विलेज पहुँचे। वहाँ पर दुलारी देवी जी से हमारी मुलाकात हुई, जो कि पद्मश्री होल्डर है। मैंने ना वीडियो नहीं बनाया, एक प्रॉपर वीडियो बनाना होता है ना। वहाँ पे एक तो उनके पास, उनके रूम में लाइट डिम थी, तो मुझे लगा ये वीडियो बनाएंगे तो प्रॉपर रोशनी भी तो होनी चाहिए ना, और हमारे पास आज एक्सटर्नल लाइट भी नहीं थी। कल हमारी टीम मेंबर्स आ रहे हैं, उनके पास लाइट होगी। सेकंड रीज़न था नज़दीक में डीजे चल रहा था तो ऑडियो भी क्लियर नहीं आना था, तो मेरी उनसे मुलाकात होगी। मैंने कहा मैं परसों आपके पास आऊँगा, जब मुझे जनकपुर जाना होगा ना तो पहले मॉर्निंग में आपके पास आऊँगा, फिर मैं जनकपुर निकल जाऊँगा। ये तो बात हो गई वहाँ की। फिर मेरे को लगा कि यहाँ हम किसी और से बात भी कर लेते हैं जो हमें कल घुमा सकें Madhubani. तो उनके ब्रदर की बाहर शॉप है, वहाँ उनको मिलने गए तो उन्होंने बोला ठीक है मैं आपको कल Madhubani घुमा दूंगा, जिससे कि आप आर्ट को अच्छे से समझ सकें। तो मैंने बात कर लिया, सुबह वो हमको 9 बजे के आसपास मिल जाएंगे। फिर मैं दीप ज्योति होटल है जहाँ पर अभी मैं हूँ, तो ये जिस रूम में मैं खड़ा हूँ इसका टैरिफ इन्होंने बताया 2500 प्लस टैक्स है। मेरे को ठीक लगा होटल, मतलब रूम सही था। फिर मन में आया कि थोड़ा आउटस्कर्ट्स में देखते हैं क्योंकि ये शहर में है, तो हम वो आउटस्कर्ट्स के चक्कर में गए दूसरे होटल, वहाँ से देख कर वापस आए, क्योंकि वो होटल मुझको आ, मतलब रूम ऐसा नहीं था सेम, तो मेरे को लगा फिर यही बेटर है। सारे प्रोसेस में हमारे 45-50 मिनट निकल गए, मतलब मिला कुछ भी नहीं और समय ख़राब कर दिया। इससे अच्छा होता तो यहाँ बैठकर मैं अपना ईमेल चेक कर लेता या फिर डिनर ही कर लेता, इफ़ नथिंग एल्स। चलो कोई बात नहीं, अब ये सब होता रहता है, कभी होता है ना एक लेवल अप के चक्कर में we lose lot of time, हाँ होता ही है। चलिए जी, अब आज का दिन हम यहीं पे एंड कर रहे हैं, तो आपसे हमारी कल मुलाकात होगी। फिलहाल आपको बाय बाय कर देते हैं। Thanks for your time.